और पूर्णिया से बड़ी खबर मिल रही है, सांसद पप्पू यादव घायल हो गए हैं। रावण दहन के दौरान वो घायल हो गए। आंख और चेहरे पर बारूद का छींटा लगा है। सांसद पप्पू यादव खुर्दा के लिए रवाना हुए हैं। सांसद पप्पू यादव ने बताया कि दाहिनी आंख से दिखाई नहीं दे रहा है। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पूर्णिया से इस वक्त की बड़ी खबर, सांसद पप्पू यादव घायल हो गए हैं। रावण दहन के दौरान उनको चोट लगी है। आंख और चेहरे पर बारूद के छींटे लगे हैं। सांसद पप्पू यादव खुर्दा के लिए रवाना हो गए। सांसद पप्पू यादव ने बताया कि दाहिनी आंख से दिखाई नहीं दे रहा है। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पूर्णिया से इस वक्त की बड़ी खबर, सांसद पप्पू यादव घायल हो गए हैं। रावण दहन के दौरान उनको चोट लगी है। आंख और चेहरे पर बारूद के छींटे आ गए हैं। सांसद पप्पू यादव खुर्दा के लिए रवाना हुए हैं। सांसद पप्पू यादव ने बताया है कि दाहिनी आंख से दिखाई नहीं दे रहा है। रावण दहन के दौरान उनकी दाहिनी आंख में बारूद के छींटे आने के बाद अब पप्पू यादव को दाहिनी आंख से दिखाई नहीं दे रहा है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, पप्पू यादव घायल हो गए हैं। रावण दहन के दौरान उनको चोट लगी है। आंख और चेहरे पर बारूद के छींटे आए हैं, जिसके बाद पप्पू यादव को दाहिनी आंख से दिखाई नहीं दे रहा है। सांसद पप्पू यादव खुर्दा के लिए रवाना हो गए हैं। पूर्णिया से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सांसद पप्पू यादव घायल हुए हैं, चोटिल हुए हैं। रावण दहन के दौरान उनको ये चोट लगी है। आंख और चेहरे पर बारूद के छींटे आ गए हैं, जिसके बाद पप्पू यादव को दाहिनी आंख से दिखाई नहीं दे रहा है। सांसद पप्पू यादव खुर्दा के लिए रवाना हो गए हैं। पप्पू यादव ने इसकी खुद पुष्टि की, वो वीडियो भी हम आपको दिखा रहे हैं। पप्पू यादव के ऊपर किस तरह से अचानक से बैकफायर की तरह बारूद उनके ऊपर आया और ये बहुत डरावनी तस्वीर है, एक्सक्लूसिव तस्वीर पूर्णिया से हम आप तक पहुंचा रहे हैं। पप्पू यादव रावण दहन के दौरान उनके ऊपर बारूद के छींटे आए हैं और ये रही वो तस्वीर जब पप्पू यादव रावण दहन के करने पहुंचे थे। पुलिस प्रशासन भी वहां पर मौजूद था, लेकिन अचानक से पप्पू यादव की ओर बारूद का एक चिंगारी उनकी तरफ आती है और उसमें पप्पू यादव की दाहिनी आंख से दिखाई नहीं दे रहा। इस पूरे हादसे के बाद पप्पू यादव के चेहरे पर एक तरह से बारूद आता है, जिसके बाद अब ये जो खबर मिल रही है कि पप्पू यादव की दाहिनी आंख में चोट लगी है और उसके बाद पप्पू यादव को दाहिनी आंख से दिखाई नहीं दे रहा है। एक्सक्लूसिव तस्वीरें News18 Bihar Jharkhand आप तक पहुंचा रहा है। एक बार फिर देखिए पप्पू यादव रावण दहन के दौर। पप्पू यादव हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए। पप्पू यादव जी, आपकी तबीयत कैसी है? आपकी आंख में कितनी चोट आई है, क्या आपको दिखाई दे रहा है?
तो News18 के सभी लोग थे, वो तो एट हम समझ नहीं पाए। जैसे ही हमने आग लगाया, बारूद उधर से भपक, और वो सभी गार्ड, सभी डीएसपी साहब लोग थे, उन लोगों ने हमको धक्का मार दिया। उसके बाद हमको लगा कि चलो नॉर्मल में कुछ होना नहीं चाहिए, इतनी भीड़ है, हम निकल गए। आगे आने के बाद लहर ऐसा शुरू हुआ। मुझे एक बार आंख दिखा लूं, आप लोग की इतनी ब्लेसिंग है लगातार 29 तारीख से बाहर में कि मैं निकला नहीं, नदियों से निकला नहीं, कि कैसे लोगों तक सरकार फेलियर हुई तो लोगों तक पहुंचे।
जी।
लेकिन अब आप लोगों की इतनी बड़ी ब्लेसिंग है, आपके भीतर कोई कर ना गया हो, बस मुझे उसी का डर है और कोई बात नहीं है। लहर बहुत ज्यादा है तो लहर तो आप आग के बारे में जानते ही हैं, ये तो बारूद था। आग की लहर कितनी खतरनाक होती है आग की, और ये बारूद था तो इसकी लहर थोड़ा ज्यादा बढ़ गया।
जी।
तो अभी मैंने दोनों सुई दी है, दोनों भी लिया है, दो सुई भी ली है, सेप्रामेसिन और कई दवाई लगाने के लिए डॉक्टर्स ने कहा है, उसको मैंने लिया है।
जी। जी।
मेरे कई कार्यक्रम लगे हुए थे, मैं देख रहा हूँ जा पाऊंगा कि नहीं, लेकिन कल एक बार मैं आँख चेकअप करा लूँ तब मैं फिर निश्चिंतता के साथ कुछ करता हूँ।
पप्पू यादव जी, अभी आपने किसी डॉक्टर से सलाह ली है, किसी को दिखाया है खुद को?
पटना के हम पटना के सारे डॉक्टर से सलाह लिए। यहाँ पर मैक्स में डॉक्टर संतोष हैं, उन्होंने दो सुई आने के वक्त हमको कस्बा में दे दी।
जी।
उसके बाद सफरा मैसिन और एक और दो सिल्वर महलम लगाकर उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि आप थोड़ा क्या कहते हैं बर्फ लगाइए, बर्फ को उस पर ज्यादा ही करिए, तो उसको मैं लगाया हुआ हूँ। अब भगवान की जो मंजूर हो, लेकिन मुझे लगता है कि इतनी ब्लेसिंग है आप लोगों की कि मैं मुझे।
पप्पू यादव जी, आपकी तबीयत ज्यादा खराब लग रही है, आप प्लीज जाकर डॉक्टर से चेकअप करवाइए और अपनी आंख का बहुत ज्यादा ख्याल रखिए, क्योंकि आप जैसे जनप्रतिनिधियों की इस बिहार को बहुत जरूरत है। पप्पू यादव जी, आप हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पप्पू यादव जी की आंख में चोट आई है, जिसके बाद उन्होंने हमें बताया है कि वो डॉक्टर के पास गए थे, वहां से उन्होंने कुछ प्रारंभिक दवाई ली है और उसके बाद कल वो चेकअप कराएंगे।